Hello Friends, आप सभी का मेरे YouTube channel sonu technicals में स्वागत है। दोस्तों आज के इस video में आपको बताने वाले हैं Redmi Note 8 का FRP bypass कैसे करें, वो भी दोस्तों बिना PC या कंप्यूटर के, वो भी और साथ ही साथ बिना किसी ऐप को डाउनलोड किए और इंस्टॉल किए बिना। तो दोस्तों सबसे पहले हम आपको वाईफाई कनेक्ट करके दिखा दे रहे हैं कि इसमें जो है FRP lock है, जो कि हार्ड reset या reset करने से फ़ोन में आया है। तो दोस्तों हम जल्दी से करा देते हैं वाईफाई को कनेक्ट, और कनेक्ट कराने के बाद दोस्तों आपको बताते हैं। और आगे की तरफ कर देंगे फॉरवर्ड, और यहाँ से इसको भी कर देंगे टिक, और फिर कर देते हैं आगे की तरफ फॉरवर्ड, और फिर जो है हम आगे की तरफ कर देंगे इसको फॉरवर्ड। और फॉरवर्ड करने के बाद दोस्तों ये थोड़ा चेकिंग फॉर अपडेट ऐसा कुछ इंटरफेस आएगा, इसको कर देते हैं हम थोड़ा फास्ट। और फिर उसके बाद दोस्तों ये ऐसा इंटरफेस आ जाएगा, तो आपको कर देना है नेक्स्ट, और यहाँ से कर देंगे डोंट कॉपी, और just a second checking information. फिर यहाँ लिख के आ जाएगा ड्रॉ योर पैटर्न, या तो आप पैटर्न ड्रॉ करें या फिर यूज गूगल अकाउंट, इस पर करेंगे क्लिक और चेकिंग इंफॉर्मेशन। ये थोड़ा लेगा वक्त और आ जाएगा ऐसा इंटरफेस, वेरीफाई योर अकाउंट। तो दिस डिवाइस वाज reset. तो दोस्तों अगर अभी तक अगर चैनल पे नए हैं तो कर दीजिए सब्सक्राइब और साथ में ही बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए। तो दोस्तों FRP bypass करने के लिए सबसे पहले हमें जो वाईफाई को कनेक्ट किया है उसे फॉरवर्ड नेटवर्क कर देंगे। और देखिए हमने इसमें सिम भी नहीं लगाया है, अगर सिम लगा हो तो निकाल लीजिएगा। और उसके बाद दोस्तों यहाँ से कर देंगे स्किप, फिर नीचे आएंगे इस कर, कर देंगे टिक, और फिर आगे की तरफ कर देंगे फॉरवर्ड, और फिर यहाँ से कर देंगे आगे की तरफ फॉरवर्ड, फिर यहाँ से मोर करके कर देंगे एक्सेप्ट। एक्सेप्ट करने के बाद दोस्तों सेट पासवर्ड करके इंटरफेस आ जाएगा, तो हमें ओनली स्क्रीन lock पे कर देना है सिलेक्ट, और यहाँ से कर देना पैटर्न पे। और ये जो है गॉट इट हाईलाइट नहीं होगा, अब हो जाएगा आपका हाईलाइट। जैसे ही हाईलाइट होगा इसे कर देंगे क्लिक, और यहाँ से कोई भी सिंपल सा दोस्तों हम पैटर्न इसे लगा लेंगे, जो आपको सिंपल लगे। हमें ये लगा है सिंपल ड्रॉ UNLOCK पैटर्न, और दो बार इसे लगाना पड़ेगा। दो बार लगाने के बाद इसे कर देंगे आगे की तरफ फॉरवर्ड, और एडिशनल सेटिंग करके इंटरफेस आ जाएगा। फिर हमें सीधे आ जाना है बैक। बैक आने के बाद दोस्तों हमें जो है फिर से वाईफाई को कर लेना है कनेक्ट, और हम आपको वाईफाई को कनेक्ट करके दिखा रहे हैं। देखिए ये हमने वाईफाई कनेक्ट करा रहा है, वाईफाई को हम करा रहे हैं कनेक्ट, और कनेक्ट कराने के बाद आपको दोस्तों दिखा दे रहे हैं, ये देखिए हो गया है कनेक्ट। और इसके आगे फॉरवर्ड करके दिखा रहे हैं, ये नीचे फिर से करना पड़ेगा टिक, और यहाँ से कर देते हैं आगे की तरफ फॉरवर्ड, फिर जो है आगे की तरफ कर देंगे फॉरवर्ड, चेकिंग फॉर अपडेट्स आ जाएगा आपके सामने ऐसा इंटरफेस। फिर यहाँ से कर देंगे डोंट कॉपी या नेक्स्ट भी कर सकते हैं, नेक्स्ट कर दीजिए, फिर डोंट कॉपी यहाँ पे कर दीजिए, फिर ड्रॉ योर पैटर्न। तो दोस्तों वही पैटर्न ड्रॉ करना है जो अभी हमने आपको दिखाया, हमने जो लगाया है। तो जैसे ही ड्रॉ करेंगे ऐसे चेकिंग इन्फॉर्मेशन करके इंटरफेस आ जाएगा और यहाँ पे स्किप का ऑप्शन आ जाएगा। तो दोस्तों वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। ये भी वह भी दोस्तों बिना किसी ऐप को डाउनलोड किए, अब बिना सॉफ्टवेयर के, बिना पीसी के हमने इस Note 8 को जो है UNLOCK कर दिया है। यहाँ से कर देंगे ओके और एडिंग द फिनिशिंग टचेस करके ऐसा इंटरफेस आ जाएगा। और यहाँ से फिर कर देंगे स्किप। स्किप करने के बाद दोस्तों ये ऐसा इंटरफेस आ जाएगा। फिर कर देंगे स्किप, फिर एडिशनल सेटिंग को कर देंगे आगे की तरफ फॉरवर्ड, फिर चूज एक थीम को कर देंगे आगे की तरफ फॉरवर्ड और ये क्लासिकल ही रहने देंगे और इसे कर देंगे आगे की तरफ फॉरवर्ड। और फॉरवर्ड करने के बाद दोस्तों जस्ट ए सेकेंड, फिर यहाँ स्किप करने का ऑप्शन आ जाएगा, फिर कर देंगे स्किप। स्किप करने के बाद दोस्तों ये फिर जस्ट ए सेकेंड लगेगा, फिर हमें कर देना है। ये हो गया सेटअप कंप्लीट। तो दोस्तों हमारा जो है Redmi Note 8 जो है FRP lock था वो हो गया UNLOCK, वो भी दोस्तों बिना पीसी कंप्यूटर, बिना पीसी या कंप्यूटर के, MIUI 11 और setup complete, you are ready to rock. तो ये हो गया है हमारा FRP unlock, Google account unlock हो गया है। जैसा कि आप देख रहे हैं लोडिंग ऐप्स लिख रहा है, तो ये थोड़ा सा वक्त लेगा। तो दोस्तों हमारा जो है ये लोडिंग ऐप हो गया कंप्लीट, और कंप्लीट होते ही ऑटोमेटिक जस्ट ए सेकेंड लेगा। और यहाँ से देखिए मेरा आ गया होम स्क्रीन। तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा अगर अभी तक लाइक नहीं किया हो। और यहाँ से कर देंगे गॉट इट, ये हमारा रहा होम स्क्रीन। और lock करने पे दोस्तों अगर पैटर्न देखिए आएगा, इस वीडियो को शेयर भी कर दीजिए। तो वही जो हमने यन वाला डाला है उसी को कर देंगे इस पे ड्रॉ, और ड्रॉ करने के बाद दोस्तों ये हो जाएगा UNLOCK. तो दोस्तों अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दीजिए, और वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक कर दीजिए, और अगर कोई चीज़ ना समझ में आए तो कमेंट करके।